हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं अभिषेक और आज की इस वीडियो में मैं आपको Omegapro का जो भी अपडेट है उसके बारे में बताने वाला हूं और क्या हो सकता है आगे का उसके बारे में आपको बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको जो भी नया इन्फॉर्मेशन है वो आपको मिलता रहेगा किसी भी प्रोग्राम से रिलेटेड। तो चलिए मैं क्लिक कर लेता हूँ फॉरेक्स पे और मेरा भी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे चल रहा था बेसिकली। और यहाँ पे जो है मैं जो इनका वेबसाइट है, जो इन, इन इनका जो नया ब्रोकर है जिस पे इनका सिस्टम डिप्लॉय हुआ है broker dot group dot com पे, ठीक है। जो इनका आ, सारा डाटा है वो दूसरे ग्रुप पे जो ट्रांसफ़र हुआ है broker group dot com पे। तो यहाँ पे आप क्लिक करके उनके साइट पे जा सकते हैं और साइट पे जाएंगे, मैं आ गया हूँ portal dot broker group dot com पे। यहाँ पे जो इनका दूसरा ग्रुप जिस पे इन्होंने सारा डिप्लॉय किया है या ट्रांसफ़र किया है डाटा को, यहाँ से अगर आपके पास दो ऑप्शन मिलता है, या तो आप सारे सिस्टम का जो भी आपका प्रीवियस में इन्वेस्टमेंट था उसको ट्रांसफ़र कर दीजिए नए वाले ब्रोकर में, जहाँ पे आपका इन्वेस्टमेंट लग जाए और वहाँ से प्रॉफिट आना शुरू हो जाए ट्रेड के हिसाब से, या फिर आप इसको Withdwdral कर लें। बट Withdwdral जो मुझे जहाँ तक लगता है Withdwdral नहीं मिलेगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे देख सकते हैं Withdwdral भी लगा रखा है और Withdwdral इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि सिस्टम पे लोड काफ़ी है और ज़्यादातर पैनिक सिचुएशन में काफ़ी ज़्यादातर लोग Withdwdral भी मारेंगे। लेकिन Withdwdral आप लगा नहीं सकते क्योंकि इन्होंने ऐसा ऐसा कंडीशन यहाँ पर डाल रखा है, ठीक है, वो भी मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूँगा। और मेरा जो ओवरव्यू है सिस्टम को लेकर के, Omegapro को लेकर के, कि आ, ये अभी आप लोगों को Withdwdral नहीं देने वाला है, क्योंकि इसका जो मार्केटिंग प्लान है वो भी रिवाइज़ होने वाला है। रिवाइज़ होने वाला है इन द सेंस कि मतलब जो अभी तक इनका मार्केटिंग प्लान में था कि तीन सौ परसेंट का, तो अब ये दो सौ परसेंट लोगों को देंगे, वो भी चौदह मंथ में, ठीक है। ऐसा आ, मेरे को न्यूज़ आई है, तो वही चीज़ मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ। और उससे भी इम्पॉर्टेंट है कि जो Withdwdral आप लगाते हैं तो आपको काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स को जो फेस करना पड़ रहा है वो मैं आपके साथ में अब बताने वाला हूँ। जब आप कंटिन्यू टू Withdwdral, एक्चुअली मैंने ये प्लान जो है पूरा फिल कर दिया अपने अकॉर्डिंग, जिस जैसा मेरे को समझ में आ रहा था। जब आप इसको फिल करने जाएंगे तो आपसे नॉर्मली पहले आपका आइडेंटिटी और डेट ऑफ बर्थ या बैंक स्टेटमेंट, एड्रेस वड्रेस, ये सारी चीज़ें मांगेगा। बट वहाँ पे एक ऑप्शन आएगा डाउनलोड डाउनलोड करने के लिए फॉर्म और उसको फिल करने के लिए, तो वो मैंने डाउनलोड कर रखा है, वो मैं आपके साथ में शेयर करता हूँ। तो ये वो फॉर्म है, जब आप Withdwdral पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक तीसरा चौथा ऑप्शन आपको मिलेगा कि आपको ये जो है कि आपको डाउनलोड करना है और उसके बाद इसको फिल करके अपलोड करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप इसको देखेंगे, को आप डाउनलोड करेंगे और इसको रीड करेंगे तो आपको काफ़ी सारे ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं जिसका कोई मतलब नहीं बनता है।
यहाँ पे आपको फ़ंड के लिए जो भी आपने रिक्वेस्ट डाला है उससे रिलेटेड आपको एम्प्लॉयड स्टेटस आपको बताना है, ठीक है। इसमें फिर आप एम्प्लॉयड हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, इसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है ना। बिजनेस का नेचर क्या है, ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। और आपका करंट रोल क्या है जॉब में, चाहे जो भी आप कर रहे हैं एम्प्लॉयड में आपका करंट रोल क्या है, इसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। फिर नेटवर्थ डालना पड़ेगा, ठीक है। फाइनेंशियल स्टेटस आपका क्या है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे डाले देना पड़ेगा आपको। यानी आपका जो भी जो भी फाइनेंस का आपका बैकग्राउंड है उससे रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन, जैसे कि पहला क्वेश्चन आपका दिया है what is your total estimate net worth. लेकिन मेरे को नहीं लगता इसका कोई मतलब बनता है कि मेरे नेटवर्थ कितनी है, कितना कंपनी को मेरे चीज़ों से उसको मतलब होना चाहिए। हो सकता है कि ये आपसे डाटा कलेक्ट करके उसको भी सेल करते हैं, क्योंकि डाटा सेलिंग का भी मार्केट बहुत बड़ा है। तो ऐसा आ, मुझे नहीं लगता है ये क्वेश्चन एक जेन्युइन क्वेश्चन है कि भाई इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन करना चाहिए, क्योंकि मैंने अगर इन्वेस्टमेंट Omegapro में किया है, मेरा यूज़र नेम चल रहा है, मेरा डॉक्यूमेंट वहाँ पे अपलोड है, केवाईसी है, तो केवाईसी से रिलेटेड अगर आप क्वेश्चन करते तो मैं उसका एक अच्छा आंसर देता या वैसे करता। बट इस जो भी मैं मैंने Withdwdral लगाया है अपने अकॉर्डिंग इसको फिल फुलफिल करके यहाँ पर Withdwdral लगाया है। तो अब देखते हैं Withdwdral मिलता है नहीं मिलता है, तो अगले वीडियो में मैं उसको बता दूंगा, अगर मिलेगा तो मैं आपको उसको भी बता दूंगा। बट जो मेरा जो मेन मोटिव था आपको ये बताना कि इस फॉर्म में आपको क्या-क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पे फॉर्म अगर आप देखेंगे तो नेटवर्थ ये सारी चीज़ें दी गई हैं, और प्रूफ ऑफ इनकम अगर आप ये देखेंगे तो प्रूफ ऑफ इनकम के बारे में बातें कर रखा है कि प्रूफ ऑफ इनकम आप दीजिए, ठीक है ना, जिसका कोई मतलब नहीं है, जिसका कोई सेंस नहीं बनता है कि ऐसे क्वेश्चन हमसे आ, ये एक्सपेक्ट, मैं भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि ऐसे क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है ना। अगर आप यहाँ पे अगर अपलोड भी करना है सारे डिटेल्स को, उसी के साथ में एम्प्लॉयड है, रेंटेड है, जो भी है, आपका टोटल एनुअल इनकम भी यहाँ पे अपलोड करना है। तो जो भी है मैंने आपके साथ में ये सारी चीज़ें शेयर कर दी हैं। और एडिशनल प्रूफ चाहिए फंड फंड से रिलेटेड, जैसे एम्प्लॉयड है, वही बार बार वही क्वेश्चन है, इसको रीड कर लीजिएगा। मेरा मोटिव सिर्फ इतना था कि आपके साथ में शेयर करना और एग्जैक्ट आपको ये बताना कि Omegapro के साथ में क्या हो रहा है और क्या हो सकता है। और जो अपडेट मुझे आई है वो यही है कि सिस्टम जो है रिवाइज़ हो रहा है, यानी कि जो पुराना Withdwdral है आप नहीं ले सकते, ना कैपिटल ना प्रॉफिट। हाँ, आप जो है जो इनका नया मार्केटिंग प्लान आ रहा है उसके अकॉर्डिंग आप री इन्वेस्ट करके या नया इन्वेस्टमेंट करके वहाँ से प्रॉफिट गेन करके आप जो है वहाँ से Withdwdral लगा सकते हैं या जो भी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो आ, मुझे न्यूज़ है, अपडेट है, उसके अकॉर्डिंग यही है कि आप जो है आ, पुराना जो कैपिटल है उसको Withdwdral नहीं कर सकते हैं। तो यही सारी चीज़ें हैं जो, जो मेरे को आपके साथ में शेयर करना था। और मैंने यहाँ पे अपना अमाउंट जो है इन्वेस्टमेंट किया था और मुझे लगता है कि ये वो ज़्यादातर ख़त्म हो गया है एवरेज, क्योंकि आ, कितना भी बड़ा कंपनी प्रोफाइल हो, कहीं ना कहीं वो आने वाले समय में स्कैम ही करता है। और Omegapro को देखकर ऐसा नहीं लग रहा था कि सिस्टम के साथ भी ऐसा हो सकता है कि इतना बड़ा बैकग्राउंड होने के बाद भी ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट हुआ। ये चीज़ मार्केट में हमको ये बताती है कि कोई भी चीज़ सिक्योर नहीं है, ठीक है। तो आपको जो भी अपना इन्वेस्टमेंट करना है वो आपको अपने रिस्क के हिसाब से करना है और उतना ही इन्वेस्टमेंट करना है जितना आप अफोर्ड कर सकते हैं लॉस के लिए, ठीक है। क्योंकि Omegapro के पीछे अगर आप देखेंगे तो बहुत बहुत बड़े-बड़े लोग इसके साथ में कनेक्ट थे, ठीक है। उसको मुझे बताने की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप सभी लोग काफ़ी लोग जानते भी हैं उस चीज़ों को। तो यही अल्टीमेटली मेरा कहने का मतलब है कि कहीं भी आप इन्वेस्टमेंट करें तो सोच समझ के करें, क्योंकि कहीं भी हंड्रेड एंड टेन परसेंट पॉसिबल नहीं है कि वो आपको फाइनेंशियल फ्री कर दे, ठीक है। क्योंकि मार्केट में जो है कि हंड्रेड परसेंट गारंटी या कैपिटल डबल या ट्रिपल या टेन टाइम्स होने का गारंटी कहीं नहीं है। इनफैक्ट अगर आप मार्केट में भी इन्वेस्टमेंट करते हैं, चाहे फिर ट्रेडिंग के अकॉर्डिंग करें, इन्वेस्टमेंट के तौर पे करें, तो वहाँ पे भी कोई गारंटी या सिक्योरिटी नहीं होती आपके पैसे की। तो फिर भी आ, ऐसे बड़े सिस्टम के साथ में हम लोग कनेक्ट थे और ऐसा अनएक्सपेक्टेड हुआ सिस्टम के साथ में कि हैकिंग हो गई और काफ़ी सारे अपडेट हो गए कि रिकवर हो गया है, डाटा ट्रांसफ़र हो गया है और अल्टीमेटली इनकी जो नई मार्केटिंग प्लान है, स्ट्रेटजी है, वो भी आ रही है। तो कहीं ना कहीं ये बताती है कि आपका जो प्रीवियस इन्वेस्टमेंट है वो नहीं मिलने वाला है, जो ये मेरा अनएक्सपेक्टेड है। बट मैं ये मेरा एक अकाउंट और भी मेरे इन्वेस्टमेंट इसमें चल रहे थे जो कि मल्टीपल अकाउंट्स के थ्रू। तो देखते हैं आने वाले समय में क्या हो सकता है, बट आ, मुझे जो लगता है कि ये अभी फिनिश हो चुका है, ठीक है। तो जो भी है इस वीडियो को मैं यहीं पे क्लोज़ करता हूँ और जो भी Withdwdral मैंने लगाया है अगर मुझे मिलता है तो मैं आपको ज़रूर अपडेट करूँगा। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे आपको अपडेट जो है मिलता रहेगा, ठीक है। इसी के साथ मैं वीडियो को क्लोज़ करता हूँ, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.